आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा जनपद में हर कार्ड धारक को निःशुल्क राशन देने का कार्य जारी है। जनपद में अब तक छह लाख तीस हजार राशन कार्ड धारकों को राशन दिया जा चुका है। इस दौरान पाँच लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई है, जबकि छह राशन की निलंबित भी की जा चुकी है। पैंतीस हजार का जुर्माना अब तक राशन विक्रेताओं से वसूला गया है।
कोरोना काल में लोगों को राशन दिलाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने जो व्यवस्थाएँ लागू की थी उसमें बहुत अहम योगदान सप्लाई विभाग का है। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट सप्लाई अफसर उमेश मिश्रा जी मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि यहाँ कुल कितने कार्ड धारक हैं और कितने लोगों को अब तक राशन वो वितरित कर चुके हैं।
जनपद में वर्तमान में कुल छः लाख पंचानवे हज़ार राशन कार्ड धारक हैं और मैं आपको अवगत कराना चाहूँगा कि लॉकडाउन काल में जो हमारे श्रमिक हैं या मनरेगा मजदूर हैं, उनके भी नए पाँच हज़ार राशन कार्ड हम लोगों के द्वारा बनाए गए हैं और तुरंत उनको राशन मुहैया कराए जाने का भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं। जनपद में एक तारीख से बारह तारीख के बीच में कुल छः लाख चौवालीस हज़ार राशन कार्ड धारकों को राशन उपलब्ध कराया गया था, जिसमें लगभग संतानवे हज़ार श्रमिक और मनरेगा श्रमिक और लेबर डिपार्टमेंट के रजिस्टर्ड श्रमिक उनको निःशुल्क दिया गया था। उसके बाद दूसरा चरण शुरू हुआ पंद्रह तारीख से, पंद्रह अप्रैल से छब्बीस अप्रैल जो अभी चल रहा है। इसमें कल शाम तक छः लाख तैंतीस हज़ार लोगों को निःशुल्क राशन प्रति यूनिट पाँच किलो दिया गया है। और अभी हम लोग इसमें कल जो है विशेष वितरण दिवस जो अंत्योदय कार्ड धारक बचे रह गए हैं या दिव्यांग हैं, उनके घर तक पहुंचाने की व्यवस्था खोज खोज करके कि कोई छूटे नहीं, उन्हें हम लोग ये मुहैया करा रहे हैं। और छब्बीस तारीख को जो निःशुल्क राशन लेने से रह गए हैं चावल को और किसी कारण से उनका अंगूठा फिंगरप्रिंट नहीं आया है, तो उसके लिए प्रॉक्सी विधि से भी राशन दिए जाने की व्यवस्था है, ताकि कि अगर मशीन में नहीं आया या कुछ भी कारण रहा जिसके कारण अभी तक नहीं मिल पाया, तो छब्बीस तारीख को उन्हें अवश्य दे दिया जाए।
मिश्रा जी, तमाम राशन विक्रेताओं की शिकायतें आई लोगों तक कि वो पूरा राशन नहीं दे रहे हैं, लोग जैसे यूनिट किसी की पाँच है तो चार यूनिट का ही दे रहे हैं, तो उन लोगों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई अब तक?
मैं इसमें आपके माध्यम से अवगत कराना चाहूँगा कि जब भी कार्ड धारक किसी दुकान पर पहुँचे राशन लेने के लिए, तो वहाँ एक सूची लगी हुई है, उस सूची में अपने यूनिट को ज़रूर देख ले, क्योंकि यूनिट जो है, जिन यूनिटों में शादी किसी का हो गया या किसी का मृत्यु हो गया या उनके आधार डबल डुप्लीकेट रहे, वो हट गए हैं। तो कई बार कार्ड धारक को इस बात का रहता है कि मेरे राशन कार्ड पर मेरे पाँच नाम हैं, मुझे चार का मिल रहा है, तो उसे वो देख ले। जैसी शिकायतें इसमें प्राप्त हुई हैं उसमें कार्रवाइयाँ भी की गई हैं। अभी आपको बताएँ कि एक अप्रैल से जो वितरण चल रहा है उसमें हमने कम से कम पाँच का उचित दर विक्रेताओं के खिलाफ एफ I R दर्ज कराया और छः दुकानों का निलंबन किया और लगभग तीस पैंतीस हज़ार रुपये तक की जब्ती की कार्रवाई की गई है। और इसमें हम आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि पूर्ण पारदर्शिता, पूर्ण व्यवस्था बनाए रखी जाएगी और तनिक भर भी इसमें ढील नहीं रखा जाएगा। अगर कोई कमी इसमें प्रतीत होती है, शिकायत आती है, फ़ौरन एटवंस उसमें कार्रवाई की जाएगी।
तमाम लोग ऐसे हैं जिनके राशन कार्ड नहीं है, वो दुकान पर पहुंचते हैं तो उनको राशन नहीं मिलता, तो वहाँ मारपीट जैसी नौबत आती है, जैसा कि एतमादपुर में हुआ, तो उन लोगों के लिए क्या प्रावधान है?
देखिए, अब उसमें जो पीडीएस सिस्टम है उसमें राशन कार्ड धारकों को ही राशन देना है। इसके अलावा एक पैरेलल व्यवस्था और बनाई जा रही है, जैसे कि अगर कोई व्यक्ति बाहरी स्टेट से आकर के यहाँ रुका हुआ है या दूसरे ज़िले का है, उसका राशन कार्ड नहीं बना है या यहीं का है, घुमंतु परिवार है, उनके लिए अलग से जिला प्रशासन के द्वारा एक निर्देश शासन से मिला हुआ है कि उनको सर्वे करा करके उनको जो है निःशुल्क खाद्यान्न प्राप्त कराया जाए। इसके अलावा प्रतिदिन फूड पैकेट के माध्यम से भी लोगों की सेवा की जा रही है, लगभग पैंतीस से पचास हज़ार पैकेट रोज़ दिए जा रहे हैं। और इस संदर्भ में सदर तहसील में एक टोल फ्री नंबर भी जनरेट हो गया है कि ऐसे लोग जिनका राशन कार्ड नहीं बना हुआ है, दूसरे ज़िले से हैं या दूसरे प्रदेश से हैं तो और यहाँ पर किसी तरह से फंसे हुए हैं तो उनको फूड किट दिया जाए। इसके संबंध में भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है।
तो ये जानकारी जो डीएसओ साहब ने दी है उसके माध्यम से आप जान सकते हैं कि किस तरीके से लोगों को निःशुल्क राशन दिया जा रहा है। अगर कोई राशन विक्रेता आपके साथ मिसबिहेव या कम यूनिट का राशन देता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की गई है। उसके लिए आपको डीएसओ या जिला मुख्यालय पर एक शिकायत दर्ज करानी होगी तो आपको वहाँ राशन मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश सरकार ने जो राशन मुहैया कराया था, आगरा जनपद में तकरीबन हर व्यक्ति को राशन मिल चुका है और जो व्यक्ति रह गए हैं उनको राशन वितरण का कार्य लगातार जारी है। ऐसे में किसी को भी राशन के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने साथी राहुल शांत के साथ विजय बघेल, Sea News Agra.